Israel के प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu इन दिनों चौतरफा चुनौतियां झेल रहे हैं। चौतरफा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि युद्ध के मोर्चे पर अब भी इजरायली सैनिक डटे हुए हैं, जिनकी कमान जाहिर सी बात है आदेश के तौर पर Benjamin Netanyahu के जरिए दी जाती है। hamas के साथ पिछले छह महीने से ये महाजंग जारी है। बीच में लगा था कि शायद कोई बीच का रास्ता निकल जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। सात अक्टूबर 2023 से शुरुआत जो हुई वो अब तक बदस्तूर जारी है। अब चौतरफा क्यों कहा जा रहा है? चौतरफा इसलिए कहा जा रहा है, एक युद्ध का मोर्चा, दूसरा दोनों तरफ से जो भारी नुकसान हो रहा है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो किरकिरी भी सामने हो रही है, और चौथे तौर पर देखा जाए तो वो आंदोलन जो हाल ही में रविवार के दिन नजर आया। दरअसल यरूशलेम के संसद के बाहर दस हजार से ज्यादा लोगों ने सड़क पर उतरकर अपना गुस्सा, अपनी नाराजगी जाहिर की है Benjamin Netanyahu के खिलाफ। हाल ही में Benjamin Netanyahu का हर्निया का ऑपरेशन भी हुआ है, सेहत संबंधी भी वो दिक्कतें इस वक्त झेल रहे हैं, लेकिन जो विरोध के स्वर अंदर खेमे से उठ रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि hamas में जो बंधक है, जो बंधक है इजरायली, आखिर उन्हें क्यों नहीं छुड़ाया जा रहा है। इतनी शक्ति होने के बावजूद, इतना पावर होने के बावजूद और बार-बार ये कहने के बावजूद कि हम हर मोर्चे पर hamas के आतंकियों पर भारी पड़ रहे हैं, hamas के आतंकी हमारे सामने झुक रहे हैं, हमारे पास इतनी ताकत है, हम वो महाशक्ति के साथ में हैं जहां पर हम हर मोर्चे पर hamas को मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं। दस हजार से ज्यादा लोग जब भारी तादाद में अपनी नाराजगी दिखाते नजर आए तो सुर यही उठ रहे थे कि फिर आखिर हमारे बंधक उन आतंकियों hamas के चंगुल से क्यों नहीं छूट पा रहे हैं। वो सीधे सीधे यही कह रहे हैं कि इसके पीछे नाकामी नजर आती है Israel के प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu की। हालांकि Benjamin Netanyahu पहले भी और अभी भी इस बात की सांत्वना दे रहे हैं और साफ कह रहे हैं कि हम हम उन्हें हर कीमत पर छुड़ाएंगे। हाँ, दिक्कतें हैं, चुनौतियां हैं, लेकिन हार नहीं मानेंगे और हम हम हर मोर्चे पर मात भी दे रहे हैं। और अगर आप नज़र भी डालेंगे तो जिस तरह से दोनों तरफ से खून बह रहा है, जिस तरह से जब इजरायली सैनिक का वार करते हैं और उसके पीछे जो तबाही का मंजर नज़र आता है, और हाल ही में भी जो हमने तस्वीरें देखी, टूटी हुई इमारतें देखी, शवों का भंडार देखा, अस्पतालों पर जिस तरह से बॉम्ब गिरे हुए हैं। हालांकि लगातार Israel की सरकार कहती रही है कि निशाना हमारे आतंकी रहे हैं, बेगुनाह नहीं, लेकिन जब युद्ध होता है, जब युद्ध होता है तो जाहिर सी बात है नुकसान वार करने वाले को भी होता है और वार सहने वाले को भी होता है। और कुछ hamas और Israel के बीच जो युद्ध हो रहा है उसमें यही तस्वीर नजर आ रही है। अब आप इस बात को समझिए कि किस तरह से दोनों आमने सामने हैं। hamas के पास एक आतंकी समूह होने के बावजूद अलग ताकत है। ये वो ताकत है जो Israel को सीधे सीधे सात अक्टूबर को बड़ी चुनौती देते नजर आया। इससे पहले भी दोनों दोनों के बीच में जो आपसी टकरार है, जो आपसी कड़वाहट है, वो वक्त वक्त पर सामने आई है। लेकिन सात अक्टूबर दो से जारी ये जंग महाजंग में तब्दील होती है और हम देखते हैं कि गाजा पर किस तरह से इसराइल सीधे सीधे बड़े हमले कर देता है, ज़मीन से लेकर आसमान तक। हमने देखा तबाही का वो खौफनाक मंजर जो दर्दनाक मंजर के तस्वीरों के साथ में सामने भी आया है। लेकिन अब अब चुनौती यहाँ पर Benjamin Netanyahu के सामने ये है कि उन्हें अगर विश्वास पाना है तो बंधकों को छुड़ाना होगा, जो hamas किसी भी कीमत पर फिलहाल अभी तो करता हुआ नजर नहीं आता है। रोज़े ज़रूर इस वक्त रमज़ान का महीना चल रहा है और अगर पिछली बार भी आपको याद होगा तब भी कहा था कि इस वक्त के लिए जो जंग है उसे रोक देना चाहिए। फिर शुरू हुई जंग और अभी भी उसी तरह से ये जंग जारी है। देखिए, जब हम hamas का जिक्र करते हैं, जब hamas का हम जिक्र करते हैं तो हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर जिस hamas का बार बार जिक्र यहाँ पर किया जाता है वो आखिर है क्या। एक आतंकी समूह, एक आतंकी समूह यहाँ पर hamas को कहा जाता है। पूरी डिटेल, पूरी डिटेल इसकी यहाँ पर सामने आती रही है। महीनों से ये युद्ध चल रहा है और इस युद्ध को हमने देखा भी है। देखिए, इसकी स्थापना यानी कि जब hamas यहाँ पर एक आतंकी समूह के तौर पर सामने आता है तो ये उन्नीस सौ सतासी का साल रहता है, यानी कि 1987। ये वो साल यहाँ पर रहता है जब पहली बार फिलिस्तीन में इंतिफादा या विद्रोह हुई थी। अब इंतिफादा जिसका जिक्र जब किया जाता है तो इसके जिक्र के तौर पर इसका मतलब आता है बगावत करना, विद्रोह करना। वो विद्रोह यहाँ पर जब शुरू होता है तो फिर बढ़ता चला जाता है और इतना खतरनाक, इतना खतरनाक रूप अख्तियार कर लेता है कि आज की तारीख में, आज की तारीख में सिर्फ और सिर्फ चारों तरफ खून नजर आता है। देखिए, अब Benjamin Netanyahu जानते हैं कि hamas भले ही एक आतंकी समूह है, लेकिन ये कोई कमज़ोर समूह नहीं है। इसके पास वो ताकत है जो इसराइल की सरकार को चुनौती देती आ रही है और इस बार की चुनौती ने तो वैश्विक तौर पर यह बता दिया कि कितना ज़रूरी हो जाता है कि एकजुटता के साथ अंत किया जाए, अगर हम इसराइल के नज़रिए से इसे देखें। लेकिन इस, इसके साथ साथ ही Benjamin Netanyahu ये भी जानते हैं कि अकेले अपने दम पर वो इस जंग को जीत नहीं सकते हैं, वो ये भी मानते हैं। इसलिए अंदर खेमे से ये खबर भी निकलकर सामने आई कि किस तरह से महाशक्तिशाली देशों से हथियारों की बड़ी खेप, बड़ी खेप जो है उसकी मदद के लिए Benjamin Netanyahu ने गुहार भी लगाई और बड़े समझौते भी यहाँ पर सामने हुए हैं। वो जो बाइडन से हथियार चाहते हैं और अंदर की खबर ये भी है कि वो हथियार उन्हें मिल भी रहे हैं। देखिए, अगर hamas को मुंह तोड़ जवाब देना है, क्योंकि गाजा में हमने खून बहता भी देखा है, इमारतों को ध्वस्त होते भी देखा है, सालों पीछे गाजा एक बार फिर से जा चुका है और वही वही खतरनाक मंजर यहाँ पर सामने आता है जो एक बार फिर से दिल दहला देता है, क्योंकि छः महीने का एक एक दिन लहू यहाँ पर बहाता हुआ नजर आया है, इमारतों को ध्वस्त करता हुआ नजर आया है। समझौतों की बात ज़रूर होती रही है। अगर हिंदुस्तान का पक्ष यहाँ पर जानेंगे तो हिंदुस्तान हमेशा से ये कहता रहा है कि आतंक को किसी कीमत पर नहीं झेला जा सकता, सहा नहीं जा सकता है, लेकिन इंसानी ज़िंदगी को बचाना प्राथमिकता यहाँ पर होनी चाहिए और ऐसे में बीच का रास्ता सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। पर इस वक्त जो सबसे बड़ी चुनौती है बेन्यामिन सरकार के पास में, नेतन्याहू के पास में, वो यही है कि वो अंदर खेमे, क्योंकि जो गठबंधन है, जो गठबंधन है वहाँ सरकार जो चल रही है उसके हिसाब से भी सुर जो हैं वो विरोध के उठ रहे हैं। यानी कि जो अब Benjamin Netanyahu के जो अपने हैं या फिर जिन्होंने सत्ता चलाने के लिए अपना साथ दिया है, वो भी अब विरोधी सुर में तब्दील हो रहे हैं, क्योंकि अपने बंधकों को छुड़ाने में Hamas के चंगुल से क्या वो नाकाम हो रहे हैं? जो वादा वो लगातार कर रहे हैं वो आखिर पूरा क्यों नहीं कर पा रहे हैं, अगर वो खुद को या अपनी सरकार को, अपने सैनिकों को इतना ताकतवर बता रहे हैं। हालांकि इसमें भी कोई दो राय नहीं है, इतना आसान नहीं है वहां जाना और अपने बंधकों को लाना। एक तस्वीर भी हाल ही में सामने आई थी कि किस तरह से इजरायली सैनिकों ने वहां पर हाल ही में हुए अपने एक मिशन को कामयाब बताया और जब वो वहां से निकले तो वो खौफनाक मंजर भी एक बार फिर से सामने आ गया जो रोंगटे खड़े कर रहा था। इमारतें तबाह थी, अस्पताल तबाह थे, लाशें यहाँ पर दिखाई दे रही थी। शायद यही कामयाबी का एक पैमाना हो गया है जब युद्ध होता है, और यही युद्ध पिछले छः महीने से जारी है। यही युद्ध बहुत बड़ी चुनौती बन रही है और दस हज़ार से ज़्यादा लोगों का सड़कों में उतरना बहुत बड़ा संकट, महासंकट, जो कह रहे हैं कि चुनाव जल्द करने चाहिए, और ये Benjamin Netanyahu के लिए सबसे बड़ा संकट बन चुका है।